और यह limited edition है, top of the line variant है, इसके अंदर आपको सब कुछ ही मिलता है, so this is automatic petrol variant car, इस गाड़ी की condition की बात करों, तो दोस्तों यह बिलकुल less driven car है, क्योंकि इसने 10,000 km भी अभी पूरे नहीं किये गए है, जीप की जो shape है और जीप की जो शकल है, वो बहुत ही जादा खूपसूरत ह अब आप खुद बताना comment में कि कैसी लग रही है एक कार, interior mind-blowing, यह कुछ नया प्रोड़क्त था, जीप जो हमने आज आज आपको दिखाना था, जो इनके stock में आई थी, तो इसके लिए तो आप surely inquiry कर लें, क्योंकि यह बहुत limited ही आती है, यह रोजाना आने वाली चीज नह अब ही थोड़ी सी rare ही रहती है second-end market में कॉमोंत श्रकशल कसा के क्या हिसे रिचानिएप का नहीं Valley में उपल अमन के खाल सजमार। दोस्तों आपका बहुत बहुत सवागत है है माई कंटरमालड के एक और इंटरस्टिंग गाड़ी के एपिसोड में आज कह जो एपिसोड है वो डेडिकेटेड है बहुती ही बहुती न कंपनी की कार को जिसको हम कहते हैं जीप और आज हम आपके लिए लेकर आया है टी सीम डेली के स्टॉक से जीप कमपास यह गाड़ी बहुत ही special है उन भाइयों के लिए जिनको जीप का शौक है जो जीप ओन करना चाहते है और अब तो आप जानते हैं कि जीप ने नया वाला मॉडल निकाल दिया है फेसलिफ्ट वर्जन निकाल दिया है जिसमें काफी सारे चेंज़े सागे हैं इंटिरियर वाइ है और किस कंडिशन की यह कार है वो मैं आपको बताना चाहूंगा इस गाड़ी की कंडिशन की बात करों तो दोस्तों यह बिल्कुल लेस ड्रिवन कार है क्योंकि इसने 10,000 किलोमेटर भी अभी पूरे नहीं किये गए हैं फ्रेंट में अगर बात करो तो फ्रेंट में अपन को मिलता है यहां पर आपको क्रोम की फिनिशिंग इधर भी इधर भी अभी थोड़ा बहुत आप एड़्यस कर लेना क्योंकि आपको बता है मौसम में दिल्ली का बहुत खराब है रेन होती रहती है तो अभी पूरी रेन में होके आई गाड़ी तो थोड़ी गंदी होगी अब बात करते हैं साइड प्रोफाइल की साइड प्रोफाइल से अगर आप देखेंगे तो आपको ऐसे लगेगा कि इसके अंदर कस्टमाइज अलॉय लगी हुआ बट नहीं यह लिमिटेड एडिशन के अंदर ही आपको मिलते है इने हम कहते हैं क्रोम अलॉय वील्स जो की स्टॉक है जिसकी अगर टायर प्रोफाइल की मैं बात करों सो इस तू थर्टी फाइफ फिफ्टी आर एटीन इंचेस के स्टॉक अलॉय वील्स हैं विद्ट क्रोम फिनिशिंग अब आप खुद बताना कॉमेंट में कि कैसी लग रही है कार पीछे से देखते हैं तो पीछ बन कर दो और लॉक कर दो पीछे से हम लोग इसके टेल लैम्स देख पा रहे हैं लिटरली बता रहा हूं जीप की जो शेप है और जीप की जो शकल है वह बहुत ही जादा खूपसूरत है बहुत ही माचो लुक यह गाड़ी देती है यहां पर आपको लिमिटेड प्लस की आ तो अभी मैं इसका बूट ओपन करता हूं तो बूट ओपन कर आपको इस दिखायता हूं कि क्या इस पेस है तो पीछे से आपको काफी प्लैंटी फेस मिल जाता है काफी अच्छी आप देख सकते है अन्यूज़ एक तो पीछे मैटिंग मिल जाती है अगर इधर खोलेंगे आपको जीप के aiconic sign ने की आपको बॉड़ी में हर जगा मिल ज gráfic पादा यहां ही आपको मिलता है और भी भोट जगह है जह önह कर आपको मिलता है यहां पलंग की सुन्दर ब्रेंगनूभीesser अगर आप देख intelligent को इस इस दिख रही जो पोरी आप पान्रम जाभी पूरी सीटि तो अब आप देखते हैं पेपर मैट भी हमने डाले है इसके अंदर पाकी पीछ अगर आप देखेंगे तो दो रेर एसी वैंड आपको दिखते है चोटे-चोटे तेन आपको एक चार्जिंग सॉकेट मिलता है धन उसके सार्ड आमरेस्ट मैं आपको दिखाता हूं यह है इस चला रहा हूं वो है जीप कमपास यह गाड़ी बहुत ही जादा स्पेशल है क्योंकि अभी तक हमने आपको बहुत सारी प्रेमियम गाड़ी की टेस्ट डाइव दिखाई है बड़ आज पहली बार में जीप कमपास की आपको ड्राइव दिखा रहा हूं अलगी मैंने आपको चला के दिखाई है बड़ कमपास का भी अलग ही क्लाइंटेज है इंडिया के अंदर लोग कमपास को भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं अभी जो स्पीड है इस गाड़ी की वो अप्रॉक्सिमिटली 30 टू 40 ही मैं इसे चला रहा हूं और जो सिटी ड्राइव का मज़ा है उपर आप देख सकते हैं इस टाम मौसम भी बहुत जादा शानदार है बारिश वाला मौसम है उपर पूरी पैनरोमिक आपको संरूफ मिलती है और बाकी जो इंटीर है वो इंटीर काफी अच्छे कलर में दिया हुआ इसका अगर आप कॉमिनेशन देखेंगे तो यह इंट इंट इंटीर है तो यह भी आपको सिर्च इन मिलती है उसके सासद आपको फूोन के कन्रोल रहाते उस आप देखेंगे वाकी अगर इदर देखना चाहिए तो इह दर आपको सारे अइसी के कन्डे मिल जाते है जो कि आपके सामने है granth E.C. कि आव ca. C इसका टच अगर आप देखेंगे ज्यादा कोई प्रॉब्म होती नहीं है और अभी हम इसे नॉर्मली मोड में लेकर चल रहे हैं तो अभी आप देखेंगे तो मैं डी में लेकर चल रहा हूं से नीचे यहां पर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बेटर मिल जाता है देन इलेक उच्च किलोमेटर यह चली हुई है यानि कुछ भी यह गाड़ी अभी नहीं चली तो जो भी बायर होगा इस गाड़ी का या जो भी इस गाड़ी को लेगा उसको ऐसा नहीं लगगेगा कि उसने कोई सेकिन और गाड़ी लिए उसको बिलकुल नया वाला फील आएगा 50, 60, तो आप देख रहे हो, और बहुत स्मूड ड्राइव है, 60 पे भी मैं चला रहा हूं, 70 पे चला रहा हूं, तो काफी अच्छी और काफी स्मूड ड्राइव है, ब्रेकिंग बहुत अच्छी है इस गाड़ी की, और जीप की जो क्वालिटी है वो तो आप सब को पता ही है, इंटरनेशनल लेवल पे जीप किस तरीके का काम करती है, और होन अगर आप सुनना चाहेंगे, तो होन आपको सुनाता हूं, बहुत बहुत बढ़िया होन है, तो अभी बारिज भी शुरू होगी है, तो अभी उतरते हैं और आपको बताते हैं कि क्या डील है इस गाड़ी क तो बात करते हैं अब इस गाड़ी की डीटेल की कि क्या डीटेल है इस गाड़ी की, दोस्तों ये गाड़ी है जीप कमपास 2019 मॉडल है और जो लिमिटेड प्लस इसका वेरेंट है, मैं आपको बताया चुका हूँ, किलोमेटर जो है इसके 8500 है, यानि 8500 किलोमेटर तकरीब ये वाले अवेरेंट आपको मिल जाता था, बट आज मैं बात करूँ इस गाड़ी की डिमांड की, क्या डिमांड है टीसेम डेली पे, तो आस्किंग प्राइज आइस का 20 लाक रुपीज, यानि 20 लाक रुपे की है इस गाड़ी की डील, तो अगर आप चाहें इस गाड़ी आज आज आपको दिखाना था, जो इनके स्टॉक में आई थी, तो इसके लिए तो आप शौरली इंक्वारी कर लें, क्योंकि ये बहुत लिमिटेड ही आती है, ये रोजाना आने वाली चीज नहीं है, ये ओडी, बीम डबलु से भी, थोड़ी सी रेर ही रहती है, सेकिंड ये होता है, कि आप मुझसे कोई भी सवाल कर सकते हैं, और मैं कोशिश करता हूँ, आपके सवालों के वहाँ डिरेक्ली जवाब देने, तो इसी नोट के साथ मैं लेता हूँ, अलविदा, आप से मिलूँगा नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, खुदा आफिस, टेक क कि आप, खुदा मुझसे कर दो भी सकते हो झाफिस, तो इसी कि अवाब देती जवाब दाल、 कि खुदा रहल जहाई अलिक्स वीडियो में, यह दो बदेती, गवाब, पत्रों, ऑम टूबἝसे कोई टोतों भीसे कोई स्कते हूँशाने, पutक मैंने, तो पुदा